रमजान के आखरी जुमा यानि के अलविदा जुमा की नमाज को लेकर तैयारियां शुरू हो गई है रमजान के पवित्र महीने में लोग अकीदत के साथ रमजान के रोजे रहते हैं और अल्लह की अबादत करते हैं पोरे महीने में चार बार जुमा का दिन यानि के शुक्रवार पढ़ता है पवित्र महा के आखरे शुक्रवार को अलविदा जुमा की नमाज अदा की जाती है ऐसा माना जाता है कि मुस्लिम समुदाय को रमजान से बिछडने का यानि की अलविदा कहने में बहुत तकलीफ होती है मुस्लिम समुदाय में रमजान की बड़ी फजीलत है इसी अलविदा जुमा और इसके बाद ईद की तयारियों में मसलिम समुदाय के लोग लगे हैं वहीं बात करें बाजारों की तो बाजारों में रवनक भी दिखाए दे रही है चारो तरफ सेमाई तथा विभिन पकवानों को बनाने के सभी साजो सामान बाजारों में विखने शुरू हो गए है साथी दुकानों पर भीड भी बढ़नी शुरू हो गई है इसी कड़ी में आजमगर जिले के नगर पंचायत अतरोलिया में भी लोगों की तैयारियां जोरो पर है नगर पंचायत निवासी शाकिर अली ने बताया कि ईद के पहले की अलविदा जुमा को लेकर मुस्लिम बंधू में काफे उत्सा है जिसके लिए सारी तैयारियां की जा रही है कोरोना काल के बाद पहली बार इस तरह के छूट उतरप्रदेश सरकार ने दी है जिससे लोगों के अंदर खुशी है और आपसी भाईचारे के साथ मिलजुल कर तेवार मनाने की तैयारी की जा रही है लोग आपसी भाईचारे को कायम करते हुए शांतिपूर महोल बनाए ताकि भारत की एक्ता और अखंड़ता का संदेश पूरे विश्व में जाए तैयारी है मुस्री मल्दू में उत्ता है हम लोगों में उत्ता है आकरी जुमा है यित के पहले की और इसमें हम लोग परवार समाज में तैयारी है खुसी-खुसी पढ़ छूट है जोगी जी ने छूट दिया है उसे हम लोग कोरोना को देखते हुए एहतियाद बरत रहे है कि कोरोना का मलब वो सम्मानों इसे जोगी जी ने अव मोधी जी ने जो बैक्षीन लगवाया है वो सुरच्छा कवच का काम करेगा हम लोगों से आई विंडेनूस की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंक की बटन को दबातर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोडिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें